Hello friends, welcome to another video. इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे हम लोग MySQL Workbench है वो इंस्टॉल करते हैं विंडोज़ के अंदर। अभी मैं फ़िलहाल Windows 10 यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन ये टेक्निक सेम चलेगी अगर आप Windows 11 यूज़ करते हो या फिर Windows 8 यूज़ करते हो तो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इंस्टॉलेशन को, कैसे हम करते हैं मैं आपको बताता हूँ। Let's go to browser. हमें ब्राउजर खोलना पड़ेगा, कोई भी आप ब्राउजर खोल सकते हो। So I am going to use Edge, ठीक है। अभी के लिए मैं एज ब्राउजर का यूज़ करूँगा। इसको जैसे ही मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पर मुझे इसको हटा करके लिखना है MySQL dot com, ठीक है। MySQL dot com जैसे ही मैं लिखता हूँ तो आप देख सकते हो MySQL की जो साइट है, वेबसाइट है, वो ओपन हो जाती है। उसके बाद आपको जाना है डाउनलोड्स वाले सेक्शन के अंदर, तो उस पर आपको क्लिक करना है। Then you have to scroll down, आपको यहाँ पर एक दिखेगा MySQL community GPL downloads, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसा पेज दिखेगा and then you can see MySQL installer for Windows करके यहाँ पर एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये लेटेस्ट वर्जन है वो बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड होता है। आपको सिर्फ प्रेस करना है डाउनलोड पे, तो आपको ये जो बड़ी साइज दिख रही है two hundred eighty five point three M B, उस पर आपको डाउनलोड करना है, उसको आपको डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर आप डाउनलोड ऑप्शन जो है उसको क्लिक कर देना, ठीक है। उसके बाद आपको लॉगिन और साइन अप का पेज दिखेगा कि यार आप लॉगिन करो या साइन अप करो, उसके बाद आप डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन एक्चुअली में यहाँ पर आप देख सकते हो नो थैंक्स जस्ट डाउनलोड, तो उस पर आपको क्लिक करना है। उससे क्या होगा कि आपको लॉगिन साइन अप करने की कोई ज़रूरत नहीं रहती, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो कि ये डाउनलोड हो रहा है, ओके। तो जैसे ही ये कंप्लीट होता है मैं वीडियो में वापस आता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर मेरा MySQL का इंस्टॉलर है वो यहाँ पर आ गया है। अभी मैं जल्दी से इस पर डबल क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आपको यस देना है जैसे ही होता है वो, और उसके बाद आप, आपको ऐसा कुछ यूआई देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको कस्टम पे सिलेक्ट करना है and then you have to press next. उसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। तो आपको सबसे पहले ये MySQL Server से उसको एक्सपेंड करना है। प्लस बटन पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो एक्सपेंड होता है, और माइनस बटन पे क्लिक करते हो तो ये आ, क्या बोलते हैं, एक्सपेंड नहीं होता, मतलब आ, नहीं होता, ठीक है, एक्सपेंड। उसके बाद आपको MySQL Server है वो पहला वर्जन आपको दिख रहा है 8.0, तो 8.0 पे क्लिक करना है और जो लेटेस्ट है थर्टी सिक्स, ठीक है, उसको आपको धकेल देना है राइट साइड पे। तो ये ग्रीन एरो जैसे ही आप प्रेस करते हो तो राइट साइड पे आ जाएगा, ठीक है। इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। फिर आपको एप्लीकेशन में जाना है और उसके बाद आपको वर्क बेंच के अंदर जाना है। वर्क बेंच में जो पहला ऑप्शन आपको दिखता है, ठीक है, उसको आपको धकेल देना है राइट साइड पे, ठीक है, ये हो गया। Then there is another option MySQL shell, तो इसको भी आपको जो पहला ऑप्शन दिख रहा है उसको आपको राइट साइड में डाल देना है, ठीक है। And then we are going to go in MySQL connectors, okay. अभी पहले तो एप्लीकेशन आ गया सारा, राउटर्स है, राउटर को भी मैं यहाँ पर धकेल देता हूँ। एक्चुअली मैं राउटर नहीं चल रहा, नो प्रॉब्लम, ओके। राउटर मैं ऐसे धकेलता हूँ, इसको ऐसे करके मैंने धकेल दिया, ठीक है।
Now MySQL connectors की बात करें तो MySQL connectors कौन सा है, वो आपको अगर ODBC connector है, कोई भी अगर कनेक्टर आपको यूज़ करना है तो आप ढकेल सकते हो राइट साइड में, ठीक है। अभी के लिए लेट से कि मैं इसको नहीं करना चाहता, ठीक है, तो अभी के लिए रखते हैं वैसे जैसे वैसे है। वैसे हम हमें नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। आप देख सकते हो यहाँ पर नेक्स्ट बटन है, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको ऐसा कुछ यूआई देखने को मिलेगा। फिर आपको नेक्स्ट बटन एग्जीक्यूट बटन से चेंज हुआ दिखेगा, ठीक है। इसको ही आपको क्लिक करना है एग्जीक्यूट बटन पे। तो जैसे ही आप एग्जीक्यूट करोगे तो आप देख सकते हो ये पैरेलल डाउनलोड हो रहा है सारी की सारी चीज़ें इंटरनेट से। तो आपको इंटरनेट अपना कनेक्शन, डेटा कनेक्शन ऑन रखना है, ठीक है, तो सारी चीज़ें अपने आप डाउनलोड हो सके, ठीक है। और अगर आपको डिटेल्स देखने की है डाउनलोडिंग की और वो सारी चीज़ों की, तो आप देख सकते हो यहाँ पर शो डिटेल्स है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो भी डाउनलोड हो रहा है, MySQL राउटर है, फिर MySQL shell है, वर्क बेंच है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हो एक लॉग आ गया है कि download of package MySQL router succeeded. इसका मतलब है कि आपका जो डाउनलोडिंग है वो हो गया है सक्सेस, ठीक है। ये सारी चीज़ें आएगी। तो डाउनलोड हो जाना दो एक बार, उसके बाद हम वीडियो में वापस आते हैं। तो अभी आप देख सकते हो कि ये सक्सेसफुली डाउनलोड हो गया है। अभी मैं जल्दी से नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। तो नेक्स्ट पे क्लिक किया मैंने और उसके बाद आपको ऐसा यूआई दिखेगा, ठीक है। अभी इंस्टॉलेशन के लिए तो मैं जल्दी से यहाँ पर एग्जीक्यूट पे क्लिक करूंगा एंड you can see कि यहाँ पर ये इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है। अभी MySQL server, MySQL का जो सर्वर है वो इंस्टॉल हो रहा है। उसके बाद वर्क बेंच जो है, जो यूआई के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो इंस्टॉल होगा। तो जैसे ही इंस्टॉल हो जाता है तब मैं वीडियो में वापस आ जाऊंगा। तो अभी आप देख सकते हो कि मेरा जो MySQL का इंस्टॉल है वो कंप्लीट हो गया, इंस्टॉलेशन सारी की सारी प्रोडक्ट का इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है। अभी आपको यहाँ पर क्लिक करना है नेक्स्ट पे। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपको ये सब कॉन्फ़िगरेशन दिखेगा। तो फिर से आपको एक बार नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो डेवलपमेंट कंप्यूटर है भाई ये, ठीक है। और आपको डेवलपमेंट ये डिफॉल्ट सेटिंग्स ही सही है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है फिर से। फिर यहाँ पर आप देख सकते हो use strong password encryption for authentication, तो इसी को सिलेक्ट करना है, जो बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड है इसी को आप सिलेक्टेड रखो, ठीक है। लेगेसी ऑप्शन पे आपको नहीं जाना, ठीक है। उसके बाद आपको नेक्स्ट क्लिक करना है और आप देख सकते हो MySQL का रूट पासवर्ड, ठीक है। तो ये पासवर्ड जो है वो आपको सही से डालना है और ये सही से ही आपको डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सही से पासवर्ड डाल देता हूँ, okay. Then I am going to go in next, okay. Next पे मैं फिर से क्लिक करूंगा, फिर आपको जाना है फिर से नेक्स्ट क्लिक करना है, ठीक है। और यस, आपको यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग्स है वो सही रहेगी, आपको नेक्स्ट में जाना है, फिर से आपको एग्जीक्यूट पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप एग्जीक्यूट पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो कि ये सारी प्रोसेसेस हो जाएगी। इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है, ठीक है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ठीक है, नो प्रॉब्लम एट ऑल, लेकिन आप थोड़ा वेट कर देना, ठीक है। अब अभी आप देख सकते हो कि मेरा जो इंस्टॉलेशन है वो खत्म हो गया है। फिर मुझे यहाँ पर फिनिश वाला बटन दिख रहा है, उस पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पर राउटर है वो मुझे कॉन्फ़िगर करना है, ठीक है। तो मैं यार नेक्स्ट नेक्स्ट करके फिनिश कर दूंगा, ठीक है। और उसके बाद मुझे क्या करना है, मैं फिनिश पे क्लिक जैसे ही क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो कि ये जो मेरा MySQL का वर्क बेंच है और जो शेल है, शेल का मतलब होता है टर्मिनल, वो दोनों खुल गया है, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो कि ये अपना MySQL Workbench खुल गया है, ठीक है। जैसे ये खुलता है ये ऑटोमेटिकली खुल जाएगा जैसे ही आप फिनिश बटन पे क्लिक करते हो तो, ठीक है। आपको यहाँ पर दिखेगा MySQL connections, ठीक है, ये MySQL connection आपको दिख रहा है, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक करना है, जो एक बाय डिफॉल्ट कनेक्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है, डबल क्लिक करना है। जैसे आप डबल क्लिक करोगे तो ये पासवर्ड है वो यहाँ पर आ, दिखाएगा, ठीक है आपको। तो पहले तो आपको सेव पासवर्ड इन वॉल्ट वाला जो ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर देना है। Then you have to enter the password भाई, आपको पासवर्ड एंटर करना है जो भी पा, पासवर्ड आपने डाला था वो उसमें जब क्रिएट किया था तब। तो मैंने जो पासवर्ड डाला था वो यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ। Then you have to click on okay, और जैसे ही आप ओके करते हो तो आप देख सकते हो कि ये एक MySQL वाला जो पूरा का पूरा यूआई है वो आ गया है, ठीक है। इसके अंदर आप क्वेरी डाल सकते हो, डेटा को इंपोर्ट कर सकते हो, डेटा को एक्सपोर्ट कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। तो अभी के लिए मैं सिंपल शेल का इस्तेमाल करूंगा। तो सबसे पहले आपको जाना है सी ड्राइव के अंदर, ठीक है। ये सबसे पहले आपको सी ड्राइव के अंदर जाना है, उसके बाद आपको प्रोग्राम वाली फाइल्स के अंदर जाना है, उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है, माई MySQL यहाँ पर आपको दिखेगा, ठीक है। तो MySQL में आपको जाना है। इसको मैं बंद करता हूँ यार, मैं ये गलती से ओपन हो गया था। MySQL के अंदर फोल्डर के अंदर जाने के बाद आप देख सकते हो कि MySQL Server वाला ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको डबल क्लिक करना है। उसके बाद आपको बिन फोल्डर दिखेगा, इस पर आपको डबल क्लिक करना है और उसके बाद ये जो पूरा का पूरा पाथ है इसको हमें कॉपी करना है, ठीक है। तो मैं जैसे इस पर क्लिक करूंगा तो ये ऐसा आ जाएगा, इसको मुझे कॉपी करना है। उसके बाद मुझे जाना है यार एनवायरनमेंट सेटिंग्स में, एडिट द एनवायरनमेंट सेटिंग्स. तो मैं जाऊँगा एनवायरनमेंट सेटिंग में, एडिट करूँगा, पाथ में जाऊँगा, ये पाथ जो आपको दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको एडिट करना है और न्यू क्रिएट करके ये डाल देना है, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो मैंने फिर से ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है, फिर भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ओके करना है, ओके करना है, ठीक है। उसके बाद आपको पावर शेल खोलना है। पावर शेल जो टर्मिनल आता है विंडोज़ के अंदर वो आप खोल सकते हो, ठीक है। या फिर एक और भी टर्मिनल आता है ब्लैक कलर का टर्मिनल करके कमांड प्रॉम्प्ट, ठीक है, वो भी आप ओपन कर सकते हो। लेकिन अभी के लिए मैंने पावर शेल खोल लिया है, पावर शेल मुझे ज़्यादा पसंद है इसलिए। तो इसके अंदर आपको यहाँ पर एक कमांड मारनी है जिसका नाम है MySQL, उसके बाद हाइफन यू, यू का मतलब होता है यूजर नेम, और जो यूजर नेम था अपना बाय डिफॉल्ट वो है रूट, और उसके बाद आपको हाइफन पी करना है जो कि पासवर्ड है, ठीक है। आप जैसे ही एंटर करोगे तो आप देख सकते हो एंटर पासवर्ड है। तो यहाँ पर आपको पासवर्ड एंटर करना है, आपको अभी दिखेगा नहीं लेकिन मैंने पासवर्ड जो पहले एंटर किया था वही आपको एंटर करना है। मैं जैसे ही एंट्री करूँगा तो आप देख सकते हो ये आ गया है, ठीक है। अभी अगर मुझे शो ऑल डेटाबेसेस अगर मैं करूँगा तो यहाँ पर आपको अगर कोई भी टेबल क्रिएट करना है, लेट्स से कि मैं टेबल क्रिएट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर लिखूंगा क्रिएट डेटाबेस क्रिएट करना चाहता हूँ, क्रिएट डेटाबेस, और यहाँ पर मैं दे दूंगा ई कॉमर्स लारावेल, लेट से मैं लारावेल यूज़ करता हूँ, ठीक है। आपको सेमीकोलन भी लगाना है। जैसे ही एंटर करूंगा तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक एंट्री क्वेरी जो है वो रन हो गई है, वन रो इफेक्टेड, ठीक है।
तो ये हो गया है। तो अपना जो डेटाबेस है वो यहाँ पर क्रिएट हो गया है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर क्वेरी भी इफेक्टिव आ रही है। तो ऐसे हम लोग इंस्टॉल करते हैं MySQL Workbench को विंडोज़ के ऊपर, ठीक है। अगर कोई भी एरर आ रही है दोस्तों तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताना, मैं सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you for watching this video. अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching, I will see you next time.